जय हिंद साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 12वीं के विषय कृषि के लिए उपयोगी विज्ञान एवं गणित के मूल तत्वों के पेपर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपका जो कल आपका जो अठारह मार्च को जो पेपर होने वाला है उसमें आपको कृषि के लिए उपयोगी विज्ञान मतलब का जो कृषि विज्ञान में आपको प्रश्न क्रमांक छः से बीस तक के कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको जो छः से बीस तक के जो आपके जो क्वेश्चन है, मतलब आपके जो दो अंक, तीन अंक, चार अंक और पाँच अंक के कौन कौन से क्वेश्चन आपको आपके पेपर में पूछेंगे, उसकी कंप्लीट जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। साथ ही आपको यहाँ पर मैं उनका सॉल्यूशन भी बताऊंगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि सर आप छः से बीस तक के क्वेश्चन बता रहे हो, तो जी हाँ, यहाँ पर मैं आपको छः से बीस तक के क्वेश्चन बताऊँगा, क्योंकि मैं यहाँ पर इससे पहले मतलब सुबह की वीडियो में मतलब मैंने आपको शायद कल, कल आपको एक से पाँच तक के जो क्वेश्चन वो पहले बता चुका हूँ। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न एक से पाँच तक के आपके जो अट्ठाईस ऑब्जेक्टिव उनके लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं पहले बता चुका हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, पहले आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, नहीं तो आप इस वीडियो को देखकर उसके बाद आप उस वीडियो को देख सकते हो। तो उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एक से पाँच तक की वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर मैं आपको प्रश्न छः से बीस तक के आपको कौन कौन से क्वेश्चन मतलब दो अंक, तीन अंक, चार अंक और पाँच के अंक का कौन कौन से क्वेश्चन आपको पूछेंगे। तो यहाँ पर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर आप इन दोनों वीडियो को देख लेते हो तो आपके पेपर की पूरी तैयारी हो जाएगी और आप कल का आपका जो अठारह मार्च को जो पेपर उसमें आप तबाही मचा के आ जाओगे। तो आइए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, सबसे पहले दो अंक के क्वेश्चन बताता हूँ, फिर तीन अंक, फिर चार अंक और पाँच, इस प्रकार आपके पूरे पेपर की तैयारी हो जाएगी। यहाँ पर आपको सबसे पहला क्वेश्चन पढ़कर जाना है। यहाँ पर आपको दो अंकों के क्वेश्चन बता रहा हूँ, तो दो अंक आपका जो फर्स्ट चैप्टर प्रकाश लाइट, उसमें से दो अंक का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसमें आपको सबसे पहला क्वेश्चन ही तैयार करना है उसी के बारे में। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला क्वेश्चन तैयार करना है प्रकाश के दो गुण, कितने गुण? दो गुण, केवल दो ही गुण याद करना है और दो गुण याद कर लोगे तो आपके दो नंबर पक्के हो जाएंगे। तो यहाँ पर बहुत ही सरल बताता हूँ, प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है, ठीक है, प्रकाश आप सभी जानते ही है, प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है। और यहाँ पर दूसरा है प्रकाश का वेग कितना होता है, तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। बस या यू लिखिएगा, ये नहीं लिखोगे ठीक है, मत लिखो। प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है, प्रकाश निर्वात में भी गमन करता है, अर्थात प्रकाश गमन के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। बस दो ही याद करना, तो इसमें से आपको छः दे रहा हूँ, उसमें से दो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, दो नंबर पक्के हो जाएंगे। इसी चैप्टर से एक और क्वेश्चन आपको तैयार करके जाना, क्वेश्चन का यहाँ पर आपको देख याद करके जाना, निकट दृष्टि दोष क्या है, इसके दोष के उत्पन्न होने के कारण लिखिए और इसे किस प्रकार दूर करेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए, निकट दृष्टि दोष के कारण मनुष्य को पास की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती है, उल्टा है देखना, निकट दृष्टि दोष के कारण मनुष्य के पास की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। बच्चे क्या करते हैं, निकट दृष्टि दोष के कारण में, तो निकट दृष्टि दोष में बच्चे लिखकर आ जाते हैं कि मनुष्य को पास की वस्तु नहीं दिखाई देती है, ऐसा नहीं है। निकट दृष्टि दोष में वस्तु मनुष्य को पास की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु से दूर की जो वस्तु है वो स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। और जो दूरदृष्टि दोष होता है उसमें मनुष्य को पास की वस्तुएं नहीं दिखाई देती है, दूर की वस्तु से वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है, ठीक है। और इसका कारण क्या है, नेत्र में दोष उत्पन्न के दो कारण है। क्या है, पहला कारण नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी बढ़ जाना, और दूसरा नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाना। इसका निवारण भी यहाँ पर दिया है। इस दोष के निवारण के लिए ऐसे उत्तल अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। कौन से लेंस का उपयोग करते हैं, अवतल लेंस का उपयोग करते हैं, ठीक है। बहुत ही सरल है। उसी के बाद यहाँ पर इसी चैप्टर से आपको याद करके देना, उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस में कोई दो अंतर। इससे ये फायदा हो जाएगा कि उत्तल लेंस और अवतल लेंस की अगर आपको विशेषता ही पूछी जाए तो इसी आप लिख सकते हो। तो पहला उत्तल लेंस और अवतल लेंस में अंतर क्या, उत्तल लेंस बीच में मोटा था, किनारों पर पतला होता है, इसकी पहली विशेषता भी होगी। दूसरा क्या, उत्तल लेंस में बीच में पतला था, किनारों पर मोटा होता है, यह उत्तल लेंस की पहली विशेषता होगी। और अंतर की बात करें तो अंतर तो यहाँ पर बता ही रहा हूँ। दूरदृष्टि दोष के निवारण में इसका उपयोग किया जाता है किसका, उत्तल लेंस का। और निकट दृष्टि दोष के लिए किसका उपयोग किया जाता है, अभी ऊपर बताया किसका, अवतल लेंस का। तो याद रखिएगा इसकी विशेषता भी हो गई और अंतर भी हो गया। किसी भी प्रकार क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपकी तैयारी हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करके जाना है। यहाँ पर आपको पूछा जाएगा दूरदृष्टि दोष क्या है, इस दोष के उत्पन्न होने के कारण लिखिए, इसे किस प्रकार दूर करेंगे। तो आप सभी को जैसे मैंने ऊपर बताया था निकट दृष्टि दोष उसी के विपरीत है। वहाँ पर आप सभी को यहाँ पर आप थोड़े से यहाँ पर आप ध्यान से रखिएगा, यहाँ पर ध्यान जरूर रखिएगा कि दूरदृष्टि दोष का मतलब होता है कि दूरदृष्टि दोष में जो मनुष्य को दूर की वस्तु तो स्पष्ट दिखाई देती है, दूरदृष्टि में दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन जो पास की वस्तु तो मतलब जो निकट की जो लेकिन पास की वस्तु वो स्पष्ट नहीं दिखाई जाती। उसी प्रकार निकट दृष्टि दोष में यहाँ पर जो पास की वस्तुएं है वो मतलब स्पष्ट दिखाई देगी, लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई जाएगी। यहाँ पर थोड़ा सा एक बार ध्यान रखिएगा, आप सभी को यहाँ पर कंफ्यूजन रहेगा, ठीक है। इसका क्या कारण है, यहाँ पर आपको अगर पूछा है कि दूरदृष्टि दोष का क्या कारण है तो यहाँ पर दो ही कारण पूछेगा, या तो आपको दो ही नंबर का पूछा जाएगा, इसलिए यहाँ पर या तो ये पूछेगा कि दूरदृष्टि दोष क्या है, या ये पूछेगा कि दूरदृष्टि दोष के उत्पन्न होने के दो कारण लिखे। तो दो कारण क्या है, नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाना, वहाँ पर बढ़ जाती थी, और यहाँ पर दूसरा नेत्र लेंस की फोकस दूरी बढ़ जाना, वहाँ पर कम हो जाती है, ठीक है। तो उसके विपरीत ही अगर अंतर पूछे तो भी आप लिख सकते हो। उसके बाद आपको इसी चैप्टर से ये वाला क्वेश्चन भी तैयार कर लेना है। मानव नेत्र और फोटोग्राफी कैमरे में अंतर लिखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है। यहाँ पर 2019 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। और यहाँ पर आप सभी को पता है कि कैमरा कैमरे के लेंस की फोकस दूरी स्थिर रहती है और आँख के लेंस की फोकस दूरी स्थिर नहीं रहती है, ठीक है। दूसरा है वस्तु का प्रतिबिंब फोटोग्राफिक प्लेट पर प्राप्त करने के लिए वस्तु तथा लेंस के बीच की दूरी व्यवस्थित की जाती है। दूसरा है वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर प्राप्त करने के लिए नेत्र लेंस की फोकस दूरी घटाई बढ़ाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर मानव नेत्र और फोटोग्राफी कैमरे में भी अंतर आपको याद रखना है। यहाँ पर आपको मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उन क्वेश्चन को तैयार जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर आपको जो बताया जा रहा है वो पेपर में आपको हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे, तो तैयारी जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। इसी के बाद आपको चैप्टर से तैयार कर जाना, प्रकाश के अपवर्तन से आप क्या समझते हो, साथ ही प्रकाश के परावर्तन को भी पढ़ लीजिएगा। अब प्रकाश के अपवर्तन से क्या समझते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो मान लीजिए कोई प्रकाश किरण कुछ इस प्रकार आ रही है तो अपने मार्ग से कैसी हो जाती है, वो विचलित हो जाती है। तो इसी घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। और यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है, जब कोई प्रकाश किरण किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम से जाती है तो वह उस माध्यम से टकराकर उसी दिशा में वापस चली जाती है, तो ये परावर्तन होता है। और यहाँ पर ये विचलित हो जाती है, उसे अपवर्तन कहते हैं। सरल है, एक बार पढ़ोगे याद हो जाएगा, ठीक है। और इसी चैप्टर से आपको पूछ लिया जाता है कभी कभी लेंस के कोई उपयोग लिखिए, कितने दो उपयोग याद करना है, एक एक बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। क्या उपयोग, क्या उत्तल और अवतल लेंस का उपयोग दृष्टि दोष निवारण तो चश्मों में, ठीक है, या यूँ लिखिएगा लेंस का उपयोग चश्मों में किया जाता है, ठीक है, और प्राकृतिक यंत्रों में किया जाता है। बस आप इतना लिखोगे आपको दो नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर से दूसरा चैप्टर आपका जो मैग्नेटिक चुंबकत्व, उसमें से भी दो नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला क्वेश्चन तैयार करके जाना। यहाँ पर आपको मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ, यहाँ पर बच्चे कमेंट करते हैं कि सर रियल पेपर दो, रियल पेपर दो। रियल पेपर के चक्कर में मत रहो दोस्तों। यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन बताए जाते हैं उन क्वेश्चनों की तैयारी करो। इससे पहले मैंने आपको पशुपालन की तैयारी करवाई थी। पशुपालन के लिए मैंने आपको तीन PDF दिए थे, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, तीन वीडियो भी दी थी। अगर अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो उस वीडियो को देखने के बाद आप अपने पेपर को देखिए, उसमें आपको मैंने जो क्वेश्चन बताए थे वही के वही क्वेश्चन आपको पूछे गए थे। तो यहाँ पर मैं आपको जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उन क्वेश्चनों को तैयार करो और साथ ही यहाँ पर आपकी सेल्फ स्टडी भी बहुत जरूरी है। यहाँ पर आपको मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको चुंबकत्व वाले चैप्टर से आपको यहाँ पर क्वेश्चन तैयार करना है। चुंबकीय बल रेखाएं किसे कहते हैं, या यूँ लिखिए कि चुंबकीय बल के कोई दो गुण, कितने, चुंबकीय बल रेखाएं के कोई दो गुण भी, या यूँ पूछेगा चुंबकीय बल रेखाएं किसे कहते हैं, या दो नंबर में पूछेगा चुंबकीय बल रेखाओं के दो गुण लिखे। दो गुण पूछना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अधिकतर दो गुण पूछ ही लेता है। देखिए चुंबकीय बल रेखाओं के कोई दो प्रमुख गुण लिखिए, ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले समझिए चुंबकीय बल रेखाएं होती क्या, तो चुंबकीय बल रेखाएं चुंबकीय क्षेत्र में खींचा हुआ निष्कर्म वक्र जिसे जिससे के सहारे एकांक उत्तरी ध्रुव चलता है, ठीक है। अगर विशेषता की बात करें तो चुंबकीय बल सदैव उत्तरी ध्रुव से तथा दक्षिणी ध्रुव से प्रवेश करती है, मतलब ध्रुव उत्तरी ध्रुव से निकलती है और दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है, ठीक है, याद रखिएगा। यहाँ पर क्या बोला है, चुंबकीय बल रेखा सीधे उत्तरी ध्रुव से निकलती है तथा दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है। दूसरा, बल रेखाओं के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र के, या यू कीजिए। दूसरा नहीं याद करना तो ये याद रखिएगा, बल रेखाएं सभी एक दूसरे को नहीं काटती है, ठीक है। और बल रेखाएं सीधे तल के लंबवत प्रारंभ होती है तथा लंबवत ही समाप्त होती है। आपको यहाँ पर जो दो सरल जो दो सरल गुण लगते हैं वही याद कर लीजिए, आपको जो आसानी से याद हो जाए वो आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आप चैप्टर, इस चैप्टर से आपको यहाँ पर ये वाले क्वेश्चन भी तैयार कर जाना। आप जैसे चैप्टर का नाम भी है चुंबक, तो चुंबक के बारे में आप सभी को पता होना जरूरी है। चुंबक के कोई दो गुण आपको याद करना ही है। आपको यहाँ पर पहला गुण पढ़ना है, चुंबक चुंबकीय पदार्थ को अपनी ओर आकर्षित करता है। दूसरा, स्वतंत्रता पूर्वक लटका देने पर सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में ठहरता है। बस दो ही गुण यहाँ पर छह दे रहा हूँ, उसमें से दो आपको दो अच्छे लगते हो याद कर लीजिएगा, ठीक है।
उसके बाद आपको इस चैप्टर से पढ़ना है चुंबक किसे कहते हैं, चुंबक के प्रकार लिखिए। तो अगर चुंबक की परिभाषा पूछे तो सिर्फ आपको प्राकृतिक चुंबक और कृत्रिम चुंबक लिखना, उनकी परिभाषा नहीं लिखना है। और अगर आपको चुंबक के प्रकार पूछे तो दोनों को लिखना है और साथ ही उसके परिभाषा भी आप लिख सकते हो। तो वो पदार्थ यहाँ पर आप देखिए, अगर मैं पढ़कर बताऊँगा तो टाइम ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपके इस चैप्टर से नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर जाना, चुंबकीय क्षेत्र की परिभाषा बहुत ही सरल है। किसी चुंबक के चारों, मान लीजिए कोई चुंबक ये रखा हुआ है, यहाँ पर ये कोई चुंबक रखा है, इसके आसपास का जो क्षेत्र वही चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। बहुत ही सरल है। क्या है, किसी चुंबक के चारों ओर का वो क्षेत्र जहाँ तक चुंबक के आकर्षण का प्रभाव जाना जा चुके जा सके चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। मान लीजिए कि कोई चुंबक रखा है, यहाँ पर इस चुंबक का जहाँ तक क्षेत्र होगा, मतलब जहाँ तक इसका प्रभाव होगा, वही चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है, ठीक है। बहुत ही सरल है। इसके बाद नेक्स्ट मतलब आपको यहाँ पर से याद करना है समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं। तो याद रखें, मान लीजिए कोई विद्युत क्षेत्र, मान लीजिए यहाँ पर कोई विद्युत क्षेत्र, तो विद्युत क्षेत्र के इसमें समान विभव के बिंदु मिलाने वाली काल्पनिक पृष्ठ को समविभव पृष्ठ कहते हैं। मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक की जो बिंदु है इनको ही समविभव पृष्ठ कहते हैं, ठीक है। तो किसी किसी विद्युत क्षेत्र में समान विभव के बिंदु को मिलाने वाले काल्पनिक पृष्ठ को समविभव पृष्ठ कहते हैं। समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं तो आप समझ गए होंगे। इसी प्रकार यहाँ पर इस चैप्टर से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है और ये क्वेश्चन इस बार भी पूछने के बहुत ज़्यादा चांस है, तो इसे जरूर तैयार कर लीजिएगा। क्या विद्युत विभव को प्रभावित करने वाले किन्हीं चार कारकों का उल्लेख कीजिए। ये आपका जो विद्युत विभव, आपका जो विद्युत वाला चैप्टर, उसमें से दो अंक के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको तैयार करना ही है। विद्युत विभव को प्रभावित करने वाले किन्हीं चार कारकों का उल्लेख कीजिए, तो बहुत ही सरल है और आपको ये याद करना ही है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला कारक क्या है, चालक के आवेश पर, ठीक है। विद्युत विभव को प्रभावित करने वाले कारक निम्नलिखित है। पहला चालक आवेश पर निर्भर, दूसरा चालक के आकार पर, तीसरा अन्य चालकों की उपस्थिति पर और चौथा चालक के चारों ओर के माध्यम पर, ठीक है। ये चार याद करके जाना ही है। दो नंबर आपको हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन पूछेगा, तो ये क्वेश्चन आपको तैयार करके जाना है, ठीक है। इसी चैप्टर से आपको ये वाला क्वेश्चन भी तैयार करके जाना है, क्योंकि दो अंक के दो पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पर टोटल आपको चार क्वेश्चन मिलेंगे इस चैप्टर से, अथवा आपको मिलाकर कितने चार पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ये तैयार करके जाना है। चालक के प्रतिरोध का प्रभावित करने वाले कारकों के नाम लिखिए। तो क्या है, चालक की लंबाई, अनुप्रस्थ मतलब क्षेत्रफल पर और पदार्थ पर और चालक के ताप पर, ठीक है। तो तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पर एक बार पढ़ोगे तो या आराम से आप आसानी से याद कर लोगे, ठीक है। अभी टाइम है आपके पास, बहुत टाइम है, आप तैयार करते रहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विद्युत बल रेखा है क्या है, इसके दो गुण लिखिए। कितने, केवल दो गुण। विद्युत बल रेखा वहाँ पर याद रखिएगा वो चुंबकीय बल रेखा ही थी और ये विद्युत बल रेखा है। तो यहाँ पर विद्युत बल रेखाओं के सबसे पहले परिभाषा देखिए। तो विद्युत बल रेखा विद्युत क्षेत्र में खींचा गया वो खींचा हुआ वो चुंबकीय क्षेत्र में खींचता था, ये विद्युत क्षेत्र में वह निष्क्रोण वक्र जिस पर एकांक धनावेश गमन करता है, ठीक है। विशेषता की बात करें तो विद्युत बल रेखा धनावेश से प्रारंभ होती है और ऋणावेश पर समाप्त होती है, याद रखिएगा। विद्युत बल रेखा धनावेश से प्रारंभ होती है और ऋणावेश पर समाप्त होती है। ये दो बल रेखा एक दूसरे को कभी नहीं काटती, चुंबकीय बल रेखा भी एक दूसरे को कभी नहीं काटती है, ठीक है। तो याद रखिए दो ही तो याद करना है, बात सरल है, ठीक है। उसी के बाद आपको चैप्टर से समविभव पृष्ठ की परिभाषा मैंने आपको ऊपर बताई थी, साथ ही इसके दो गुण याद कर लीजिएगा। तो क्या है, समविभव पृष्ठ पर आवेश एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में कोई कार्य नहीं करना पड़ता है। विद्युत बल रेखा पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु के लंबवत प्रारंभ होती है, ठीक है। और दो संभव विभव पृष्ठ कभी एक दूसरे को नहीं काटते। सरल है, एक बार पढ़ोगे याद हो जाएगा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार कर लेना है, विभवांतर क्या है, तो बहुत ही सरल है, विभवांतर क्या है तैयार कर लीजिएगा। विभवांतर किसे कहते हैं, तो विद्युत क्षेत्र में, तो आप पढ़ के याद रखिएगा और सूत्र भी याद कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद आपका नेक्स्ट चैप्टर आपका जो किण्वन, उसमें से आपको दो अंक का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आपको पहला क्वेश्चन तैयार करके जाना है। क्या क्वेश्चन पूछेगा, किण्वन की परिभाषा लिखिए। क्या पूछेगा आपको, किण्वन की परिभाषा लिखिए। और किण्वन ये क्वेश्चन या तो पूछेगा आपको किण्वन की परिभाषा लिखिए दो नंबर में, तो किण्वन की परिभाषा क्या है, एंजाइम की उपस्थिति में जटिल कार्बनिक यौगिकों को धीमी गति से, अब यहाँ पर बच्चे कमेंट करेंगे सर आप आराम से समझाइए, तो अभी यहाँ पर मेरे को जल्दी जल्दी आपको बताना पड़ेगा क्योंकि आपको तैयारी भी करवानी है। अभी हम समझने के पास हमारे पास टाइम नहीं है, अब आपको तैयार करना ही पड़ेगा। समझना था पहले आप समझ गए, अब याद कीजिए, रट्टा मारिए, कुछ भी करिए लेकिन याद करिए। ठीक है, तो यहाँ पर यू क्वेश्चन कुछ इस प्रकार पूछेगा, किण्वन की परिभाषा, तो एंजाइम की उपस्थिति में जटिल कार्बनिक यौगिकों का धीमी गति से सरल कार्बनिक यौगिकों में अपघटन की क्रिया किण्वन कहलाती है। यह क्रिया धीमी एवं ऊष्माक्षेपी है। ठीक है, यह यू क्वेश्चन ये कुछ इस प्रकार पूछेगा, किण्वन के लिए कोई दो अनुकूल परिस्थितियाँ लिखिए। तो पहली परिस्थिति क्या है, ताप। क्या है पहली परिस्थिति ताप, और दूसरी परिस्थिति है सांद्रता। तो ताप क्या है, किण्वन के लिए अनुकूलतम ताप 25 डिग्री से 35 डिग्री होना चाहिए और सांद्रता विलयन में शर्करा का सांद्रण 8 से 10 प्रतिशत होना चाहिए। ठीक है, तो ये क्वेश्चन दोनों किसी भी प्रकार पूछ लीजिए, आपको तैयार करना है और लिख के आना है। ठीक है, और यहाँ पर आपको जितने क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ उन क्वेश्चनों को तैयार करना, यूँ नहीं कि आप स्पिक कर दो, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर फिर अभी अगर आप तैयार करोगे तो पेपर के बाद अगर आप पछताओगे नहीं, और अगर अभी आप तैयार नहीं करोगे तो पेपर के बाद आकर आप पछताओगे। ठीक है, यहाँ पर इसी चैप्टर से आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर जाना है, किण्वन के उपयोग लिखे। तो यहाँ पर आप मैं फटाफट बता देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो किण्वन के उपयोग की बात करें तो यहाँ पर पहला उपयोग है सीरे और स्टार्च से इथिल अल्कोहल बनाने में, और दूसरा है फलों के रसों से एल्कोहलिक पेय पदार्थ बनाने में। यही क्वेश्चन आपको कुछ इस प्रकार पूछ लिया जाएगी, किण्वन क्रिया का कृषि में क्या महत्व है समझाइए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आप आराम से इसे पढ़ लीजिए फटाफट, यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, फिर यहाँ पर आपको यहाँ पर ये तो वाला क्वेश्चन बता दिया। इसके बाद आपको यहाँ पर एथिल एल्कोहल के उपयोग पूछ लिया जाए। अगर आपको एथिल एल्कोहल के तो केवल दो ही उपयोग पूछेगा क्योंकि दो नंबर में पूछा जाएगा। तो एथिल एथिल एल्कोहल के उपयोग पूछे तो आपको सबसे पहला उपयोग लिख के आना शराब तथा एल्कोहल पेय पदार्थ बनाने में, या यूरिया, ये तो याद हो जाएगा शराब तथा एल्कोहल पदार्थ पेय बनाने में। और दूसरा याद कीजिएगा टिंचर आयोडीन तथा पारदर्शक साबुन बनाने में। ठीक है, याद रखिए, ये यू आसानी से लिखिएगा प्रयोगशाला में स्प्रिट लैम्प ईंधन के रूप में या जीव विज्ञानी संबंधी नमूनों को सुरक्षित रखने में। ठीक है, यहाँ सात दे रहा हूँ, उसमें से दो तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, उसी के बाद अगर आपको यहाँ पर एथिल एल्कोहल का तो बता दिया, अगर एथिल का पूछे, उसी के बाद ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अधिकतर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूरिया के दो परीक्षण लिखे, यूरिया का बायोरूट परीक्षण लिखे या बायोरूट परीक्षण क्या है, किसी भी प्रकार पूछ ले ये क्वेश्चन अधिकतर तो यही पूछा जाता है कि यूरिया के को, कोई दो परीक्षण लिखिए। तो यहाँ पर सबसे पहला परीक्षण यहाँ पर आपको उत्तर बता रहा है, बायोरेट परीक्षण क्या है, यूरिया का एक शुष्क प्रणाली में लेकर धीरे धीरे गर्म करने पर अमोनिया गैस निकलती है तथा एक ठोस पदार्थ बायोरेट बाईयूरेट शेष बचता है। बाईयूरेट को जल में घोलकर दो तीन बूंदे एनओएच विलयन मिलाकर दो तीन बूंदे कॉपर सल्फेट विलयन मिलाते हैं, विलयन का रंग बैंगनी हो जाता है। दूसरा, यूरिया के सांद्र जलीय विलयन में सांद्र सांद्र नाइट्रिक अम्ल मिलाने पर यूरिया नाइट्रेट का सफेद अवशेष प्राप्त होता है। फटाफट पढ़ने में थोड़े से यहाँ पर दो तीन शब्द गलत हो जाते तो कोई बात नहीं, आप सभी को यहाँ पर बाई यूरेट परीक्षण क्या आप यहाँ पर याद जरूर रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको इस चैप्टर से नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर जाना है, मेथेनॉल और मेथिल एल्कोहल के उपयोग कितने, दो उपयोग, पहला पेंट, वार्निश, लाख, गोंद, सीमेंट आदि के विलायक के रूप में, और दूसरा एल्कोहल को विकृत करने के लिए रंग, औषधि, गंध के निर्माण में, किसी भी प्रकार लेकिन याद कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट चैप्टर है कार्बोहाइड्रेट वाला, उसमें से आपको यहाँ पर ये नेक्स्ट पहला क्वेश्चन तैयार कर देना है, कार्बोहाइड्रेट के दो कार्य, कितने, केवल दो कार्य, कितने, केवल दो कार्य। पहला कार्य विभिन्न कार्यों के लिए शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, ठीक है, और दूसरा कार्य ये शरीर को उष्मा प्रदान करते हैं जिसमें शरीर का ताप स्थिर बना रहता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उन क्वेश्चनों को तैयार जरूर कीजिएगा, नहीं तो आप पेपर के बाद आकर बहुत पछताने वाले हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर देना है, मानव शरीर में प्रोटीन के प्रमुख कार्य लिखिए, कोई दो कार्य प्रमुख नहीं लिखे, केवल दो कार्य लिखो। और सबसे पहला कार्य लिखना है, ये शरीर में नए ऊतकों का निर्माण करते हैं और ये टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत करते हैं। ऑब्जेक्ट में पूछा जाता है टूटी फूटी कोशिकाओं का मरम्मत कौन करता है, तो प्रोटीन करता है। कौन करता है, प्रोटीन। तो पहला ये शरीर में नए ऊतकों का निर्माण करते हैं और दूसरा टूटी फूटी कोशिकाओं का मरम्मत करते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन इसी चैप्टर से तैयार किया जाना है, जैव रसायन का महत्वपूर्ण केवल, अरे जैव रसायन के केवल दो उपयोग, कितने, केवल दो उपयोग याद करना है, ठीक है। जैव रसायन के केवल दो उपयोग याद करना है, कौन से भी आपको यहाँ पर पाँच दे रहा हूँ उसमें से दो याद कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर जाना है इस चैप्टर से, लिपिड्स का दैनिक जीवन में उपयोग। तो पहला है भूख लगने ना लगने देना, ठीक है, पहला उपयोग, और शरीर को ऊर्जा प्रदान करना। क्या कितना सरल है, एक बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा, क्यों फिर अपन यहाँ पर वो माता पक्षी करना, तो ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है आनुवंशिकी, तो उसमें से आपको एक क्वेश्चन दो नंबर का पूछा जाएगा। तो पहला क्वेश्चन आपको तैयार करना आनुवंशिकी की परिभाषा लिखिए, या तो ये आपको यहाँ पर आनुवंशिकी की परिभाषा पूछेगा या तो कोई दो महत्व पूछेगा। तो यहाँ पर परिभाषा की बात करें तो जीव विज्ञान की वो शाखा जिसमें आनुवंशिकता तथा विभिन्नता के कार्य का अध्ययन किया जाता है आनुवंशिकी कहलाता है। यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है क्योंकि इसमें महत्व पूछा जाएगा, क्या है इंपॉर्टेंट तो ये है कि कभी परिभाषा तो कम चांस की परिभाषा पूछे, लेकिन महत्व जरूर पूछेगा, कोई दो महत्व जरूर पूछेगा, या यूँ कहे कि कोई दो लाभ पूछेगा, महत्व पूछेगा। तो क्या महत्व है, आंसर की आनुवंशिकी विज्ञान के द्वारा हीमोफिलिया, रतौंधी, एनीमिया आदि रोगों का संतानों में पहुंचाने से रोक जाता है। मनुष्य, दूसरा मनुष्य की जाति को विकसित करने में आनुवंशिकी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। चार दे रहा हूँ, उसमें से दो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आपको इस चैप्टर से दो, ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर से आपको पादप प्रजनन का महत्व क्या है या पादप प्रजनन क्या है ये भी आपको पढ़कर जाना है। कोई आपको पादप प्रजनन के कोई दो महत्व याद रखना है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको सरल बता रहा हूँ, शीघ्र पकने वाली फसलों का आविष्कार किया जाता है, ठीक है, और दूसरा उत्तम गुणों वाले पौधों का आविष्कार किया जाता है। बहुत ही सरल है, शीघ्र पकने वाली फसलों का आविष्कार किया जाता है, उत्तम गुणों वाले पौधों का आविष्कार किया जाता है। बहुत ही बहुत ही सरल है, पादप प्रजनन का यही कोई दो महत्व लिखना है, ठीक है। परिभाषा भी एक बार पढ़ लीजिएगा अगर आपके पास गाइड हो तो, ठीक है। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार किया जाना है, मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए मटर के पौधों का चुनाव ही क्यों किया, या ये क्वेश्चन आपको इस प्रकार पूछा जाएगा कि मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए मटर के पौधे का चुनाव क्यों किया, कारण स्पष्ट कीजिए। तो इसका कारण क्या है, यहाँ पर मटर का पौधा एक वर्षीय शाक है, इसलिए कम समय में ही संकरण के परिणाम मिल जाते थे, ठीक है। और दूसरे कारण की बात करें तो मटर के पुष्प द्विलिंगी एवं स्वपरागित होने के कारण हमेशा अपने गुणों को सही अभिव्यक्त करते थे। तो यहाँ पर मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधों का चुनाव क्यों किया था, उसका यहाँ पर मैंने आपको दो कारण बताए। ये क्वेश्चन भी आपको पेपर में पूछा जा सकता है, तो इस क्वेश्चन को तैयार जरूर कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर इस चैप्टर से अगर आप पढ़ना चाहो तो संकरण से आप क्या समझते हो ये एक बार पढ़ लीजिएगा। अगर आप आपको पढ़ना है तो यहाँ पर दो ही तो वाक्य एक बार पढ़ लोगे तो आसानी रहेगी, क्योंकि अधिकतर ये वाला क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। उसी के बाद यहाँ पर इस चैप्टर से पूछा जाता है कि आनुवंशिकी अभियांत्रिकी क्या है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि आनुवंशिकी अभियांत्रिकी क्या है, तो इसके यहाँ पर मैं आपको परिभाषा बता रहा हूँ। यहाँ पर आप देखिए, ऐसी तकनीकी जिसके द्वारा किसी जीव की आनुवंशिकी इकाई डीएनए में पुनः संयोजन पैदा किया जाता है, फलस्वरूप जीव का आनुवंशिक संरचना बदल जाती है तथा उपयोगी लक्षण इसमें विकसित हो जाते हैं, आनुवंशिकी अभियांत्रिकी कहलाती है। बस इतना ही है, दो नंबर में ये क्वेश्चन पूछेगा तो इस क्वेश्चन को तैयार जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। आपका भाई आपको यहाँ पर जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उन्हें तैयार जरूर कीजिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट चैप्टर है सांख्यिकी वाला, उसमें से आपको दो अंक का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो उसमें आपको सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ना है वर्गीकरण क्या है। तो वर्गीकरण एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा अव्यवस्थित आंकड़ों को व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत करके संभावित एवं महत्वपूर्ण परिणाम निकाले जा सकती है, ठीक है। बहुत ही सरल है। वर्गीकरण एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें जिसके द्वारा अव्यवस्थित आंकड़ों को व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत करके संभावित एवं महत्वपूर्ण परिणाम निकाले जा सकते हैं, ठीक है। सरल है, एक बार पढ़ लीजिएगा। और ये क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, प्राथमिक एवं द्वितीयक आंकड़ों में अंतर। क्या पूछेगा? प्राथमिक एवं द्वितीय आंकड़ों में अंतर, केवल दो अंतर। कितने अंतर? दो अंतर। पहला अंतर की बात करें तो प्राथमिक आंकड़े मौलिक होते हैं और सांख्यिकी विधियों में इनका प्रयोग कच्चे माल की तरह होता है। अगर द्वितीय द्वितीयक आंकड़ों की बात करें तो द्वितीयक आंकड़े पहले से ही उपलब्ध होते हैं तो सांख्यिकी विधियों में इनका उपयोग तैयार माल के रूप में होता है, इनका कच्चे माल के, इनका तैयार माल में, ठीक है। और दूसरे की बात करें तो प्राथमिक आंकड़े अनुसंधानकर्ता स्वयं एकत्रित करते हैं और द्वितीयक आंकड़े वे जो पहले एकत्रित किए जा सक चुके हैं, ठीक है। तो बहुत ही सरल है, दो अंतर याद कर लीजिएगा। यहाँ पर हमको पाँच छह अंतर बता रहा हूँ, उसमें से दो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आपको इस चैप्टर से पढ़ के जाना है आंकड़ों का सारणीयन क्या है। आंकड़ों का सारणीयन करते समय ध्यान देने योग्य बातें क्या होती है। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि सारणीयन होता है क्या। तो यहाँ पर सबसे पहले सारणीयन क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। तो सारणीयन क्या है? सारणीयन किसी विचाराधीन समस्या को स्पष्ट करने के उद्देश्य से किए जाने वाली सांख्यिकीय तथ्यों का क्रमबद्ध एवं सुव्यवस्थित प्रस्तुतिकरण है। क्या है सारणीयन? क्या समझिए, सारणीयन किसी विचाराधीन समस्या को स्पष्ट करने के उद्देश्य से किए जाने वाला सांख्यिकीय तथ्यों का क्रमबद्ध एवं सुव्यवस्थित प्रस्तुतिकरण है। दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तैयार करना है तो करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन क्या था, आंकड़ों का सारणीयन करते समय कौन कौन सी बातों का याद रखना, केवल दो बातें याद रखना है। सारणीयन का एक संक्षिप्त, स्पष्ट एवं पूर्ण शीर्षक होना चाहिए और दूसरा सारणीयन की रचना कागज के आकार के रूप में अनुरूप होनी चाहिए, बस दो ही याद करना, ठीक है। उसके बाद वर्गीकरण के लाभ, वर्गीकरण की परिभाषा ऊपर पढ़ाई थी, दो लाभ याद कर लीजिएगा। क्या वर्गीकरण से आंकड़ों को सरल एवं संक्षिप्त बनाने जिसमें समझने की सुविधा स्पष्ट क्या सुविधा होती है। दूसरा, वर्गीकरण द्वारा आंकड़ों की तुलना करने में सहायता मिलती है, ठीक है।
उसके बाद आपको इस चैप्टर से याद करना है, बहुत ही सरल है ये, इसी से आप अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। सांख्यिकी का महत्व क्या है, कोई दो, आर्थिक विश्लेषण, सांख्यिकी का महत्व, उपभोग में महत्व, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आइए मैं आपको तीन अंक के कौन कौन से क्वेश्चन पढ़कर जाना वो बताता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है। तो सबसे पहला आपका जो हाइड्रोकार्बन, आपका जो चैप्टर सेवन है हाइड्रोकार्बन, उसमें से आपको तीन अंक का एक क्वेश्चन पूछेगा। तो उसमें आपको सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ के जाना है, मीथेन गैस के उपयोग लिखे, कोई तीन। यहाँ पर कितने उपयोग लिखना है आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर आप रियल पेपर के चक्करों में मत रहिए। बच्चे कमेंट करते कि sir real paper real paper बताइए, तो रियल पेपर के चक्कर में मत रहिए। आपको मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूँ यहाँ पर हमारे चैनल के माध्यम से आपको तैयारी करवाई जा रही है। आप चैनल पर जो वीडियो दिए जा रहे हैं उनकी तैयारी कीजिए, आपका पेपर हंड्रेड परसेंट अच्छा जाएगा। तो यहाँ पर आपको तीन अंक के लिए सबसे पहला क्वेश्चन तैयार करना है, मीथेन गैस के उपयोग लिखिए। तो यहाँ पर पहला उपयोग है फॉर्मल्डिहाइड, फार्मिक अम्ल एवं मेथिक एल्कोहल के उत्पादन में। किसका? मीथेन गैस का। या अगर आपको मार्स गैस पूछे तो मीथेन और मार्स गैस एक ही है, ठीक है, मीथेन गैस को ही मार्स गैस कहते हैं, ठीक है। दूसरा ईंधन के रूप में, किसका? मीथेन गैस का ईंधन के रूप में उपयोग होता है। तीसरा हाइड्रोजन गैस के निर्माण में, और चौथा है कार्बन ब्लैक बनाने में जो कि छापे खाने की स्याही के रूप में प्रयुक्त होता है, और पांचवा क्लोरोफार्म तथा कार्बन टेट्राक्लोराइड बनाने में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैं पाँच कितने यहाँ पर आपको मैं पांच उपयोग बता रहा हूँ, उसमें से आपको केवल तीन ही याद करना है। अगर आप इस क्वेश्चन को अच्छे से तैयार करते हो तो आपके तीन अंक पूरी तरह से पक्के हो जाएंगे। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसी के बाद आपको इस इसी क्वेश्चन से अगर अथवा मैं पूछ लिया, कभी कभी पूछ लिया जाता है, अधिकतर ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। कौन सा? मार्स गैस। जैसे कि ऊपर मैंने आपको बताया कि मीथेन गैस को ही मार्स गैस कहते हैं। तो इसके भौतिक गुण, कौन से गुण? भौतिक गुण याद रखिएगा, रासायनिक गुण नहीं, भौतिक गुण। तो अगर मार्स गैस के या मीथेन गैस के भौतिक गुण की बात करें तो ये रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन गैस है, ठीक है। मीथेन गैस में ना रंग होता है, ना गंध होती है और ना ही इसका स्वाद होता है, ठीक है। याद रखिएगा, बहुत सरल है, एक बार पढ़ोगे, अभी वीडियो देखते जाइए और पढ़ते जाइए, उसके बाद एक बार फिर से पढ़ लोगे तो ये क्वेश्चन आराम से आप तैयार कर लोगे, ठीक है। दूसरा अगर इसके गुण की बात करें, भौतिक गुण, तो ये वायु से हल्की गैस है। किससे? मार्स गैस, जो मीथेन गैस है वो वायु से हल्की होती है, ठीक है। तीसरा, ये जल में अविलय किंतु ईथर एल्कोहल में विलय होती है, याद रखिएगा, ये जल में अविलय होती है किंतु ईथर एल्कोहल में विलय होती है, याद रखिएगा। और ये उदासीन होती है, ये ज्वलनशील होती है। तो याद रखिएगा, यहाँ पर आपको छः भौतिक गुण बता रहा हूँ, उसमें से आपको तीन याद करना है, ठीक है। इसके बाद आपको इस चैप्टर से ये वाला क्वेश्चन भी पढ़कर चले जाना है। कभी कभी पूछ लिया जाता है गोबर गैस के संयंत्र लाभ लिखिए। तो यहाँ पर गोबर गैस के संयंत्र लाभ कौन कौन से, केवल तीन लाभ लिखना है। तो पहला है प्रदूषण रहित, धुआं रहित ईंधन प्राप्त होता है। दूसरा है खाद, उत्तम खाद प्राप्त होता है जिससे फसल की पैदावार अच्छी होती है। किसका? गोबर गैस संयंत्र के लाभ है ये। और तीसरा पशुओं के मलमूत्र एवं अनुपयोगी चारे का सदुपयोग हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी को मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप इन क्वेश्चनों की तैयारी अच्छे से करते हो तो आपका अठारह मार्च का पेपर आप पूरी तरह से अच्छे तरह से लिख के आओगे। इससे पहले मैंने आपको दो अंक के क्वेश्चन भी बता चुका हूँ, तीन अंक के क्वेश्चन भी ये बता रहा हूँ, और इससे पहले मैंने आपको एक अंक के मतलब आपके जो ऑब्जेक्टिव के जो क्वेश्चन वो भी बता चुका हूँ। अगर उनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी, अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो के बाद जाकर देख लीजिएगा, अभी इस वीडियो को स्किप मत करो, ठीक है। इसके बाद आपको इस चैप्टर से नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार किया जाना, एथिलीन के भौतिक गुण या एथिलीन के उपयोग। तो यहाँ पर मैं आपको एथिलीन के भौतिक गुण भी बता देता हूँ और साथ ही उपयोग भी बता देता हूँ। तीन तीन तो याद करना है, जैसे कि ये एथिलीन भी रंगीन हल्की मीठी गंध वाली गैस है। रंग तो नहीं होता है लेकिन इसमें जो गंध होती है वो मीठी हल्की होती है, ठीक है, हल्की मीठी गंध वाली गैस है। दूसरा, ये जल में अविलेय किंतु ईथर एल्कोहल में विलेय है। उसी प्रकार जैसे कि मीथेन गैस जल में अविलेय, तो ये तो आप सभी जगह लिख सकते हो, ठीक है। तीसरा, इसके सूंघने पर बेहोशी आती है, अतः यह निश्चेतक है, ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पर इसके बात करेंगे तो इसका क्वथनांक 104 डिग्री सेल्सियस तथा हिमांक एक सौ उनसत्तर डिग्री सेल्सियस है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार जरूर कीजिएगा। और इसके बाद अगर आप इसके उपयोग की बात करें तो उपयोग में आपको यहाँ पर इसके ऑब्जेक्टिव भी पूछ लिया जाता है। तो अगर आपको पूछे कि निश्चेतक क्या है तो एथिलीन गैस को ही निश्चेतक कहते हैं, ठीक है। उपयोग की बात करें तो ठंडे देशों में हरे फलों को पकाने में, ठीक है, इसका उपयोग क्या किया जाता है, ठंडे देशों में हरे फलों को पकाने में। दूसरे की बात करें तो निषेचक के रूप में, निश्चेतक के निश्चेतक के रूप में किसका उपयोग किया जाता है, एथिलीन के। अगर ऑब्जेक्टिव में पूछे, क्योंकि इस चैप्टर से आपको तीन ऑब्जेक्टिव भी पूछेगा, नहीं इस चैप्टर से आपको ऑब्जेक्टिव नहीं पूछेगा तो आपको टेंशन नहीं लेना, ऑब्जेक्टिव नहीं केवल तीन अंक का एक क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव का आप टेंशन मत लो। इसके बाद आपको इस चैप्टर से एक बार पढ़ लेना है संतृप्त एवं असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में अंतर, कितने तीन ही तीन ही अंतर पढ़ना है, तो एक बार तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद इस इस क्वेश्चन को भी देख लीजिएगा, गोबर गैस संयंत्र के रखरखाव में कौन कौन सी सावधानी आवश्यक है, तो यहाँ पर आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। आपका जो हाइड्रोकार्बन का चैप्टर है उसमें से तीन अंक के लिए केवल इतने ही क्वेश्चन पढ़ना है। फिर आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है, कौन सा चैप्टर है, कुलों का अध्ययन, चैप्टर बारह जो आपका है कुलों का अध्ययन, उसमें से आपको तीन अंक के कितने दो क्वेश्चन पूछेगा, कितने तीन अंक के दो क्वेश्चन। तो इस वीडियो इस क्वेश्चन मतलब आपको इस चैप्टर से किसी भी क्वेश्चन को नहीं छोड़ना है। अगर आपको छः अंक कवर करना है तो इस चैप्टर को आसानी से पढ़ना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर आप सभी को मैं पहला क्वेश्चन बता रहा हूँ जो कि आपको तैयार करना है, मालवेसी कुल के किन्हीं तीन पौधों के सामान्य नाम एवं वानस्पतिक नाम लिखिए। कितने तीन अंक में पूछेगा तो तीन ही लिखना, ठीक है। पहले क्वेश्चन के तो अगर मालवेसी कुल के किन्हीं पांच पौधों के नाम, तो पहले पौधे की बात करें तो पहला है कपास, कपास का वानस्पतिक आप यहाँ पर देख सकते हो। दूसरा है भिंडी, अगर यहाँ पर मैं आपको समझाने बैठूंगा तो वीडियो की ज़्यादा लेंथ हो जाएगी, तो आप जल्दी जल्दी नोट कर लीजिए, ठीक है। गुड़हल, आपको यहाँ पर गुलखेरा और पटसन भी दिया है, पाँच में से तीन याद कर लीजिएगा। और साथ ही अगर आपको ये क्वेश्चन भी अगर आपके पास टाइम है तो ग्रेमिनी कुल के आर्थिक महत्व के पौधों के साधारण नाम एवं वानस्पतिक नाम, तो यहाँ पर पहला हो जाएगा पौधा चावल, खसखस, बांस और मक्का, चारों को पढ़ लीजिएगा और वानस्पतिक नाम भी याद रखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर में मतलब इसी चैप्टर से आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ के जाना है जो कि बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। मालवेसी कुल का आर्थिक महत्व लिखिए कोई तीन बिंदु, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके पेपर में आने की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो तैयार तो ये क्वेश्चन करना ही पड़ेगा। तो इस कुल का आर्थिक महत्व निम्न प्रकार है। पहला खाद्य पदार्थ, कौन सा है खाद्य पदार्थ, तो भिंडी के फूल, सेमेल की पुष्प कलिकाएं सब्जी के रूप में प्रयुक्त की जाती है। दूसरा रेशे, कपास से रेशे प्राप्त किए जाते हैं जिसे सूती कपड़े बनाए जाते हैं। मेथी, पटसन तथा पटवा के तनों से रेशे प्राप्त होते हैं जिससे रस्सियाँ तथा चटाई बनाई जाती है, ठीक है। तीसरा औषधि के रूप में तो यूनिना रिपेंडा की जड़ों तथा छाल से निकला हुआ रस हाइड्रोफोबिया रोग में काम आता है, ठीक है। तो याद रखिएगा मालवेसी कुल का अगर आपको आर्थिक महत्व पूछे कोई तीन बिंदु पर, कोई तीन बिंदु पर ही पूछेगा, क्योंकि ये तीन अंक का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उन्हें स्पीक नहीं करना है। और इससे पहले मैं आपको जितने भी वीडियो दे रहा हूँ सभी वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो तैयार जरूर कर लीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। इसके बाद आपको इस चैप्टर से पढ़ के जाना है मालवेसी कुल के पहचान के लक्षण लिखिए कोई तीन। तो पहला पौधे शाकीय या काष्ठीय होते हैं। दूसरा पुष्प द्विलिंगी पंचतई एपिक्लिक सहित होता है, दलपुंज व्यवस्थित होते हैं। तो यहाँ पर पाँच दे रहा हूँ, उसमें से आपको जो तीन सरल लगे लक्षण वो याद कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आपको इस चैप्टर से नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ के जाना, जो कि आपके पेपर में हंड्रेड परसेंट आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखिए दो हज़ार दस, तेरह, उन्नीस, बीस और आप अधिकतर ये क्वेश्चन आपके त्रैमासिक अर्धवार्षिक और आपका जो अभी अभ्यास प्रश्न पत्र पेपर हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा क्रूसीफेरी कुल के किन्हीं तीन विशिष्ट लक्षण लिखे। तो पहला लक्षण है पौधे प्राय शाखीय होते हैं, ऊपर मैंने जो बताया था उसमें भी शाखीय ही थे। यहाँ पर पुष्प द्विलिंगी चतुष्टयी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच दे रहा हूँ, उसमें से भी आपको दो तीन याद करना है, कितने तीन, ठीक है। इसके बाद इसका आर्थिक महत्व भी याद करना आपको, क्रूसीफेरी का आर्थिक महत्व लिखिए, क्योंकि इस चैप्टर से आपको मैं इतने क्वेश्चन क्यों बता रहा हूँ, तो इस चैप्टर से आपको इसलिए इतने क्वेश्चन बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर तीन अंक के कितने दो क्वेश्चन पूछेगा, तीन अंक के कितने दो क्वेश्चन पूछेगा, मतलब इस चैप्टर से आपको टोटल चार अथवा को मिलाकर कितने चार, तो यहाँ पर आपको जितने क्वेश्चन बता रहा हूँ उसमें से चार क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके आएंगे, उसमें से केवल आपको दो ही लिखना है, तो तैयार जरूर कर लीजिएगा। छः नंबर आपके पूरी तरह से कवर हो जाएंगे। और इस वीडियो में जो क्वेश्चन बता रहा हूँ अगर आप वो पूरी तरह से कवर करते हो तो आपके बारह अंक पक्के हो जाएंगे, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर कुशी अब क्या है, कुशी क्रूसीफेरी कुल के आर्थिक महत्व के पौधों के साधारण नाम एवं वानस्पतिक नाम लिखे, तो यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाइए। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को अपने दोस्त का वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर लीजिए। यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन बता रहा हूँ सोलेनेसी कुल के आर्थिक महत्व, तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट। यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट लेते जाइए। इसका आर्थिक महत्व भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पर तीन बिंदु पर आर्थिक महत्व है, आप तैयार कर लीजिएगा। पाँच बता रहा हूँ उसमें से तीन, जैसे कि यहाँ पर पहला है खाद्य पदार्थ, आलू, बैगन, टमाटर आदि सब्जी के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। दूसरा है मसाले, मिर्च पाउडर मसाले के रूप में प्रयोग किया जाता है, बहुत ही सरल है। तीसरा औषधि, धतूरा, एट्रोपा, बेलेडोना, असुगंध आदि का उपयोग औषधियों के बचाने बनाने में किया जाता है। तो बहुत ही सरल है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको इस चैप्टर से नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन पढ़ के जाना है, ग्रेमिनी कुल का आर्थिक महत्व। कभी कभी पूछ लिया जाता है, क्या कभी कभी क्या कभी इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है, तो पढ़ लीजिएगा। पहला खाद्य पदार्थ, दूसरा शर्करा, बांस, रेशे, इत्र, पाँच में से तीन तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है आर्थिक महत्व, सॉरी वहाँ पर तो आर्थिक महत्व, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है कृषि सांख्यिकी वन। कृषि सांख्यिकी वन आपका जो चैप्टर अठारह है उसमें से आपको तीन अंक का केवल एक क्वेश्चन पूछेगा और दो अंक का एक क्वेश्चन पूछेगा। तो इसको इस चैप्टर से मैंने आपको पहले भी क्वेश्चन बताए थे, दो अंक के क्वेश्चन जो बताया था उस वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर से क्वेश्चन बता चुका हूँ। इस वीडियो में आपको मैं तीन अंक, तो याद रखिएगा यहाँ पर तीन अंक के क्वेश्चन कभी दो अंक में भी पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन आपको दो अंक में पूछ लिया जाएगा या तीन में भी पूछ लेगा। तो तीन अंक की बात करें तो यहाँ पर आपको प्राथमिक एवं द्वितीयक आंकड़ों में अंतर याद करना है, कितने तीन अंतर याद करना है, याद रखिएगा। इसमें आपको दो अंक का भी पूछेगा और तीन अंक का भी पूछेगा, ठीक है। तो ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर से आपके पांच अंक कवर होने वाले। तो यहाँ पर प्राथमिक आंकड़ों की बात करें तो प्राथमिक आंकड़े मौलिक होते हैं और ये सांख्यिकी विधियों में इनका प्रयोग कच्चे माल की तरह होता है। और द्वितीयक आंकड़ों की बात करें तो द्वितीयक आंकड़े पहले से ही उपलब्ध होते हैं, ठीक है।
तथा सांख्यिकी विधि में इनका प्रयोग तैयार माल के रूप में होता है। और दूसरा अंतर मतलब प्राथमिक आंकड़े में अगर दूसरे अंतर की बात करें तो ये प्राथमिक आंकड़े अनुसंधानकर्ता स्वयं एकत्रित करते हैं। और यहाँ पर द्वितीयक आंकड़ों में जैसा कि मैंने बताया कि द्वितीयक आंकड़े वे जो पहले एकत्रित किए जा चुके हैं या उपलब्ध होते हैं, ठीक है। तीसरे अंतर की बात करें तो प्राथमिक आंकड़े एकत्रित करने में समय, धन और श्रम की अधिक आवश्यकता होती है। याद रखिएगा, प्राथमिक आंकड़ों को एकत्रित करने में समय, धन और श्रम की अधिक आवश्यकता होती है और द्वितीयक आंकड़ों को बिना समय, धन और श्रम लगाए ही प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है। ये तीन अंतर आपको याद कर लेना है। तीन अंतर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा ही जाता है कि प्राथमिक द्वितीयक आंकड़ों में अंतर लिखिए, ठीक है। इसके बाद आपको इस चैप्टर से ये वाला क्वेश्चन भी पढ़कर चले जाना है। आंकड़ों का वर्गीकरण क्या है, वर्गीकरण के तीन लाभ लिखिए। तो सबसे पहला आंकड़ों का वर्गीकरण क्या होता है समझिए। आंकड़ों का वर्गीकरण ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा अव्यवस्थित आंकड़ों को व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत करके संभावित एवं महत्वपूर्ण परिणाम निकाले जा सकते हैं, ठीक है। ये आंकड़ों का वर्गीकरण की परिभाषा हो गई। अब इसके लाभ की बात करें तो इस वर्गीकरण के लाभ तीन लाभ निम्नलिखित है। पहला लाभ है वर्गीकरण से आंकड़ों को सरल एवं संक्षिप्त बनाने हेतु इसे जिसे समझने में सुविधा होती है, ठीक है। पहला लाभ तो यही है। दूसरा लाभ की बात करें तो वर्गीकरण द्वारा आंकड़ों की तुलना करने में सहायता मिलती है, ठीक है। तीसरे लाभ की बात करें तो वर्गीकरण से आंकड़ों की समानता और असमानता स्पष्ट हो जाती है। तो याद रखिएगा ये तीन अंक में आपको पूछ लिया जाता है कभी-कभी, तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आंकड़ों का वर्गीकरण क्या है, वर्गीकरण के तीन लाभ लिखिए। तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद आपको इस चैप्टर से ये वाला क्वेश्चन भी पढ़कर चले जाना है। सबसे पहले तो आपको सरनियन की परिभाषा पढ़ना है, क्योंकि सरनियन की परिभाषा आपको दो नंबर में पूछ सकता है। तो यहाँ अगर आपको तीन अंक में पूछेगा तो आपको पूछेगा आंकड़ों के सरनियन की परिभाषा एवं तीन सावधानियां लिखिए। और अगर आपको दो नंबर में पूछेगा तो आंकड़ों के सरनियन की परिभाषा पूछेगा। तो एक तीर से दो निशाने हो रहे हैं यहाँ पर, आपके दो फायदे हैं, परिभाषा भी याद रखिएगा और सावधानियां भी याद रखिएगा। तीन नंबर में पूछे तो तीन नंबर में लिखिएगा, दो नंबर में पूछे तो दो नंबर में लिख दीजिएगा, ठीक है। अगर सरनियन की परिभाषा मैंने Telegram Channel पर दे दी है। अगर इसके सावधानी की बात करें तो सॉरी सरनियन की जो परिभाषा इससे पहले मैंने आपको दो अंक के क्वेश्चन बताए थे, उसमें आपको मैंने बता दिया था। अगर आपने दो अंक के क्वेश्चन नहीं देखे तो इस वीडियो के बाद जाकर देख लीजिएगा, वहाँ पर आपको सरनियन की परिभाषा मिल जाएगी। और इसके सावधानियों की बात करें तो सारणी का आकार ना तो बहुत छोटा होना चाहिए और ना ही बहुत बड़ा, ठीक है। और सारणी का शीर्षक अवश्य देना चाहिए। और तीसरा, अन्वेषण के उद्देश्य हेतु सारणी के स्तंभ और पंक्तियाँ प्राप्त होनी चाहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद आपको इस चैप्टर से पढ़ के जाना है सांख्यिकी की परिभाषा तथा इसके कोई चार लाभ लिखिए। तो यहाँ पर सांख्यिकी की परिभाषा बात करें तो सांख्यिकी की परिभाषा ये यहाँ पर आप देख सकते हो। सांख्यिकी विज्ञान की, सांख्यिकी एक विज्ञान और कला जो प्राकृतिक, आर्थिक, सामाजिक व अन्य समस्याओं से संबंधित समकों के संकलन, वर्गीकरण, सारणीयन, प्रस्तुतिकरण, संबंध स्थापन, निर्वचन और पूर्णाम से संबंध रखती है ताकि निर्धारित उद्देश्य की पूर्ति हो सके। तो ये सांख्यिकी की परिभाषा हो गई। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब यहाँ पर क्या पूछा था, सांख्यिकी क्या पूछा था, सांख्यिकी क्या पूछा था, सांख्यिकीय कार्य, तो सांख्यिकीय कार्य की बात करें तो पहला कार्य है तथ्यों को तुलनात्मक रूप में प्रस्तुत करने में। दूसरे कार्य की बात करें तो विज्ञान द्वारा प्रतिपादित नियम एवं सिद्धांतों की परख करने में। और तीसरा तथ्यों के आपसी संबंध को स्थापित करने में। ठीक है, तीन ही आपको कार्य याद रखना है, आपके तीन अंक के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। छः दे रहा हूँ, उसमें अगर आप छः याद करोगे तो बहुत ही अच्छी बात है।
पर आपको सबसे पहला प्रश्न तैयार करके जाना है कि जो आपका जो चैप्टर है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर ये क्वेश्चन आपको 4 अंक में पूछा जाएगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर क्वेश्चन है समांतर माध्य की परिभाषा एवं उनके कोई दो गुण लिखे, तो ये 4 नंबर का क्वेश्चन है, इसलिए आपको यहाँ पर 4 गुण तैयार करना है। समांतर माध्य की परिभाषा भी लिखनी है और साथ ही उसके 4 गुण याद करना है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो समांतर माध्य, ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार भी पूछा जाता है, समांतर माध्य के 4 गुण लिखिए, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि समांतर माध्य की परिभाषा तो याद करना ही है, साथ ही आपको उसके 4 गुण याद करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसकी परिभाषा देखते हैं, किसकी, समांतर माध्य की परिभाषा देखते हैं। तो इसकी जो परिभाषा है, समांतर माध्य वो मान है जो दिए गए पदों के योगफल में पदों की संख्या से भाग देने पर प्राप्त होते। समांतर माध्य वो मान है जो दिए गए पदों के योगफल, मतलब आपको जितने पद दिए गए हैं उसका योगफल, फिर जितने पदों की संख्या उसे भाग देने पर जो मान प्राप्त होता है उसे समांतर माध्य कहते हैं। अब इसके गुण क्या है, यहाँ पर आपको गुण याद करना है, सबसे मेन बात है आपको गुण याद करना। तो यहाँ पर इसका पहला गुण है इसकी गणना सरल है, समांतर माध्य की गणना सरल है। दूसरा गुण क्या है, दी हुई सामग्री को क्रमबद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती है। तीसरा है बीजगणितीय विवेचन के लिए उपयुक्त है। और चौथा ये समस्त पद पर मूल्य पर आधारित है। और पांचवा इसे इसमें सामग्री को व्यवस्थित करने की आवश्यकता नहीं होती है। यहाँ पर आपको समांतर माध्य भी की परिभाषा भी बता दी गई है और आपको गुण भी बता गई है, तैयार कर लीजिएगा। और अगर इसके दोष याद करना है समांतर माध्य के दोष, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन जरूर कर लीजिएगा तैयार, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप उसकी तैयारी अच्छे से करते हो तो आपको ये 4 अंक का जो क्वेश्चन है वो, मतलब आपके जो 4 नंबर है वो अच्छे से कवर हो जाएंगे। ठीक है, फिर दूसरा क्वेश्चन आपको तैयार करके जाना है जो कि आपको अंक, मतलब आपको यहाँ पर प्रश्न टाइप का आएगा, चलो गणित के टाइप में। निम्नलिखित सारणी से समांतर माध्य ज्ञात कीजिए। ऊपर मैंने आपको समांतर समझा दिया, तो आप यहाँ पर आप समांतर माध्य कैसे ज्ञात करोगे, आपको कुछ इस प्रकार दिया जाएगा, वर्ग अंतराल, बारंबारता, फिर आपको इसको हल करना है। तो इस प्रकार इसका मध्य मान निकालोगे, फिर यहाँ पर निकल जाएगा। फिर इस प्रकार आपका जो सिग्मा एफ एक्स कितना आ रहा है 2650 और 150 एफ, तो आप इसे भाग दोगे तो आपका जो समांतर माध्य निकल जाएगा। बहुत ही सरल है, आप इसी में से यहाँ पर से कर सकते हो। तो सरल है, अगर आपको इसको अच्छे से समझना है तो कमेंट कर सकते हो, मैं आपको अच्छी तरह से समझा दूंगा बोर्ड पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार किया जाना है, निम्नलिखित बारंबारता सारणी से माध्यिका की गणना कीजिए। आपको ये वाला प्रश्न तैयार करना है। यहाँ पर मैं आंसर बता रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, समझाने बैठोगे तो बहुत टाइम होने वाला है, तो यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ, आप तैयार कर लीजिएगा। और इसका जो PDF है वो डाउनलोड करना मैं आपको बताऊंगा। और अगर आपने अभी तक हमें Instagram पर फॉलो नहीं किया तो Instagram पर फॉलो कर सकते हो, Instagram की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रश्न क्रमांक 4 यहाँ पर आप देख सकते हो, प्रश्न क्रमांक 4 आपको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी जल्दी इन क्वेश्चनों को नोट करते जाइए। 4 अंक के जो क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ जो कि आपके पेपर में आने की संभावना 100% है।
तो आप यहाँ पर तैयार जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार किया जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो निम्नलिखित बारंबारता सारणी को बहुलक की गणना कीजिए। समांतर माध्य, फिर आपका माध्यिका और बहुलक, इनके सूत्र अच्छे से याद कर लीजिएगा। जैसे कि बहुलक का यहाँ पर आप सूत्र देख सकते हो, इसका सूत्र अच्छे से याद कर लीजिएगा। इससे आप आपके जो इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे उन्हें भी आप सोल्व कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर आप नोट कर लीजिए। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार किया जाना आपको बहुलक के गुण लिखिए। यहाँ पर आप देख सकते हो बहुलक किसे कहते हैं, ये तो मैंने आपको बता दिया है। फिर आपको बहुलक के गुण याद करना है, तो यहाँ पर बताए गए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर यहाँ पर जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन भी आपको तैयार करके जाना ही दोस्तों, आदर्श माध्य के आवश्यक गुणों का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आदर्श माध्य किसे कहते हैं, उसके गुण यहाँ पर बताए गए हैं, तो आप इन्हें नोट कर लीजिए। पहला स्पष्ट होना चाहिए, पहला गुण। दूसरा गणना सरल होनी चाहिए, तीसरा समझना सरल, और चौथा बीजगणितीय विवेचन की योग्य। मतलब चार तो तैयार करने, क्योंकि ये चार नंबर में आपको पूछा जाएगा। स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लीजिए स्क्रीनशॉट। ठीक है, बाद आपको तैयार करना है मौसम और जलवायु में अंतर। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि अंतर वाले क्वेश्चन तैयार करना है। तो अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है मौसम और जलवायु में अंतर। तो यहाँ पर अगर आपने मौसम और ऋतु में अंतर याद कर लिया तो फिर मौसम के अंतर तो आपको पता ही है। फिर अब बस आपको जलवायु के अंतर याद करना है, मतलब मौसम और जलवायु। तो मौसम के क्या ये जैसे कि मैं बताया कि मौसम किसे कहते हैं, किसी विशेष समय पर वायुमंडल की अवस्था मौसम कहलाती है। उसी प्रकार जलवायु किसे कहते हैं, किसी स्थान पर वायुमंडल में मौसम के दीर्घकालीन परिवर्तन की अवस्था जलवायु कहलाती है। ठीक है, यहाँ पर आप समझ रहे होगे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए मौसम के जो अंतर है वो याद रखना है, जो आपने ऋतु मौसम और ऋतु में अंतर याद किए थे उसी प्रकार यहाँ पर मौसम और जलवायु में अंतर याद करना है। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको तैयारी मैं करवाऊंगा, आपको घबराना नहीं है। बस आप डेली यहाँ पर आपको जो वीडियो दी जाएगी ये पार्ट वन वीडियो है, आप ध्यान से देखिएगा, ये पार्ट वन वीडियो है। इसके बाद आपको चार नंबर की पार्ट टू वीडियो दी जाएगी, मैं बता रहा हूँ। फिर आपको तीन, दो और आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इस प्रकार आपको पाँच पार्ट पाँच मतलब पाँच पार्ट में आपकी पूरी तरह से आपका जो पेपर हो कंप्लीट तैयार करवा दिया जाएगा। ठीक है, समझ गए आप। वीडियो को बस शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। ठीक, यहाँ पर आप देखिए आपको फिर एक क्वेश्चन पाँच नंबर में याद करके जाना है, पाले से फसलों को बचाने के कोई पांच उपाय लिखिए। बहुत ही सरल है, पाले से मतलब जो आपके पाले पाले आप समझते होंगे, पाले से फसलों को बचाने के कोई कोई कितने पांच उपाय लिखने। तो यहाँ पर सबसे पहला उपाय क्या है, बहुमूल्य पौधों को पुलाव से ढक देना चाहिए। ठीक है, फिर सिंचाई कर देनी चाहिए। तीसरा, धुआं करके पौधों के आसपास के वायुमंडल को ताप बढ़ा देना चाहिए। चौथा, पहाड़ों पर पौधे ढाल पर लगाना चाहिए। और पांचवा उपाय है, ऐसी फसलें बोनी चाहिए जो पाला अवरोधी हो। ठीक है, यहाँ पर बहुत ही सरल मैं आपको बता रहा हूँ, आप तैयार कर लीजिए इसे। आप पॉइंट में से अगर आपको इसका वर्णन करना चाहते हो तो वर्णन भी कर सकते हो, अगर वर्णन कर देते हो तो अच्छी बात है। यहाँ पर आपको मैंने पाँच पॉइंट बता दिए, अब इसका वर्णन भी कर सकते हो। अगर वर्णन करोगे तो ये पाँच नंबर का क्वेश्चन आप इतना छोटा नहीं लिख सकते हो। ठीक है, फिर यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। फिर यहाँ पर आपको बताना है कि भारत में वर्षा की विशेषताएं लिखिए। ये क्वेश्चन आपको पूछा ही जाता है, अधिकतर ये क्वेश्चन आता ही है कि भारत में वर्षा की विशेषताएं लिखिए। तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि जो भारत की जो पांच विशेषताएं लिखनी है, आपको ज़्यादा नहीं लिखना, आपको पांच विशेषता याद कर लीजिए। तो यहाँ पर पहली विशेषता आपको याद करना है, हमारे देश में वर्षा की मात्रा अनिश्चित होती है। कभी कभी औसत से अधिक वर्षा के कारण बाढ़ तथा कभी कभी इतनी कम वर्षा होती है कि सूखा पड़ जाता है। ठीक है, ये हमारे भारत की वर्षा की विशेषता है कि हमारे देश में कभी कभी तो इतनी ज़्यादा वर्षा हो जाती है कि बाढ़ आ जाती है और कभी कभी इतनी कम हो जाती है कि इसका सूखा आ जाता है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। दूसरी विशेषता है कभी कभी लंबे समय तक पानी ना बरसने के कारण फसलों के लिए सिंचाई करनी पड़ती है। ठीक है, आप समझ गए होंगे कि जैसे अगर जो वर्षा के दिन होते हैं उसमें अगर पानी बहुत दिनों तक मतलब जो वर्षा नहीं होती तो फिर हमको सिंचाई करनी पड़ती है। तीसरा है शीतकालीन वर्षा की अनिश्चितता के कारण कभी कभी उत्तरी भारत में तीन चार मुहाटे हो जाते हैं तथा कभी कभी एक बूंद पानी भी नहीं बरसता। ये भारत की वर्षा की विशेषता है। ठीक है, चौथा है उत्तर भारत के मैदानों में कभी कभी मई जून में भी पानी बरसता है। पांचवा, भारत में वर्षा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है, जैसे असम राज्य के किसी स्थान पर बारह सत्तर सेंटीमीटर मतलब बारह सौ सत्तर सेंटीमीटर तक तथा राजस्थान के जैस जैसलमेर क्षेत्र में औसतन वार्षिक वर्षा दस सेंटीमीटर तक होती है। ठीक है, आप यहाँ पर जो भारत की जो विशेषता है, भारत की वर्षा की जो विशेषता है यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, आप यहाँ पर नोट कर सकते हो। फिर से एक बार आप अगर अब इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो इसका जो PDF मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को ध्यान से देखिए। ठीक है, अब आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है यहाँ पर आप देख सकते हो आपका जो वाष्प उत्सर्जन, यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करके जाना है। पाँच नंबर के क्वेश्चन में आपको तैयार करके जाना है वाष्प उत्सर्जन एवं वाष्पीकरण में कोई पांच अंतर लिखिए। यहाँ पर मैं आपको पाँच नंबर के क्वेश्चन बता रहा हूँ, इसलिए पांच अंतर तो लिखने ही पड़ेंगे और अंतर वाले क्वेश्चन आपको तैयार करना ही है करना है। आपके पास अभी समय है, आप तैयार कर लीजिए। फिर उधर अगर आप पेपर, अभी आपका जो पेपर वो मार्च में होने वाला है तो यहाँ पर तैयार कर सकते हो। और अर्धवार्षिक का पेपर तो आप जब जान, दो जनवरी को आपका अर्धवार्षिक का पेपर है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख याद कर लीजिए वाष्प उत्सर्जन एवं वाष्पीकरण में कोई पाँच अंतर लिखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वाष्प उत्सर्जन एक जैविक क्रिया है और जो वाष्पीकरण वो एक भौतिक क्रिया है। ठीक है, वाष्पीकरण का उदाहरण अगर आप देख सकते हो, अगर आप गर्म पानी करते हो तो यहाँ पर आप समझ जाओगे। दूसरा, इस क्रिया में विभिन्न दबाव उत्पन्न होते हैं, इस क्रिया में कोई दबाव उत्पन्न नहीं होता। एक तरफ के अंतर याद करोगे तो दूसरे अंतर अपने आप याद हो जाएगी। जैसे यह रक्षित कोशिकाओं द्वारा नियंत्रित रहती है, यह अनियंत्रित रहती है। ठीक है, यह क्रिया केवल जीवित कोशिकाओं में होती है, यह क्रिया खुली सतह से होती है। ठीक है, यह क्रिया नियंत्रित होती है, यह क्रिया अनियंत्रित होती है। बहुत ही अच्छे अंतर है, बहुत ही सरल अंतर है, एक दो बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। आपको सिर्फ पढ़ना है, आपको यहाँ पर पूरी सामग्री दी जा रही है, आप उसे केवल पढ़िए। यहाँ पर आपको मैं डेली वीडियो दूंगा, आप केवल पढ़िए और तैयारी कीजिए। ठीक है, यहाँ पर आप समझ जाइए कि आपके लिए मैं कितनी मेहनत कर रहा हूँ। हमारी टीम आप सभी के साथ है, आप तैयारी करते रहिए। ठीक है, और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर तैयारी मैं करवाने वाला हूँ। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार किया जाना है, विसरण और परासरण। परासरण को रसाकर्षण भी कहते हैं। ठीक है, याद करना, रस आकर्षण। ठीक, विसरण और परासरण में क्या अंतर है? कोई पांच अंतर लिखना है, चार को छोड़ो, पांच अंतर लिखना है। विसरण एवं परासरण में कोई पांच अंतर लिखे, तो यहाँ पर अंतर दिया गया, आप यहाँ पर तैयार कर लीजिए, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिया, बहुत ही अच्छी बात है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑक्सी शोषण तथा अनऑक्सी शोषण में पांच अंतर लिखिए। ठीक है, अब इसे टेंथ में भी आपने पढ़ा ही होगा। ऑक्सी शोषण तथा अनऑक्सी शोषण में पांच अंतर याद करना है। ऑक्सी शोषण ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, याद रखिएगा। ऑक्सी शोषण ये अधिकतर ऑब्जेक्टिव है, लेकिन इसमें से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो पूछा नहीं जा रहा, आपका केवल पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप तैयार कीजिए, ये क्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। कौन सी क्रिया? ऑक्सी शोषण। और अनऑक्सी शोषण ये क्रिया ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है। उपस्थिति अनुपस्थिति, बाकी सभी की वही लिखना है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, इस क्रिया में कौन सी क्रिया में? ऑक्सी शोषण में। इस क्रिया में ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण द्वारा CO2 तथा H2 उत्पन्न होता है और इस क्रिया में ग्लूकोज के अपूर्ण ऑक्सीकरण द्वारा लैक्टिक अम्ल तथा इथिल अल्कोहल उत्पन्न होते हैं। ठीक, याद कर लीजिए। तीसरा है, ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीजन से 673 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। ठीक है, और यहाँ पर बताया जा रहा है एक अणु ग्लूकोज के अपूर्ण ऑक्सीजन से चौवन किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। ठीक है, ये अधिकतर ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। ऑक्सी शोषण किस ऑक्सी शोषण ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, सत्य असत्य? सत्य। अनॉक्सी शोषण ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, असत्य असत्य असत्य, ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। ठीक है, याद कर लीजिएगा। इसका चौथा अंतर है, इस क्रिया में ग्लूकोज के एक अणु से 38 एटीपी अणुमुक्त होते हैं और इस क्रिया में ग्लूकोज के एक अणु से 2 एटीपी अणुमुक्त होते हैं। ठीक है, ये क्रिया उच्च जीवों में होती है और ये निम्न जीवों और मांसपेशियों में होती है। ठीक है, यहाँ पर आपने ऑक्सी और अनऑक्सी में भी अंतर याद कर लिया होगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये देखिए, अगर आपको ये तो मैंने आपको गाइड से बताया, अगर आप अपने प्रश्न बैंक से याद करना चाहते हो तो प्रश्न बैंक से भी याद कर सकते हो। यहाँ पर आपको मैं दो आंसर बता रहा हूँ, जिसमें आपको जिसमें सरल लग रहा है वैसे याद कर सकते हो, लगभग दोनों सेम ही है। ठीक है, इसमें वाला ये अंतर नहीं था। इसमें भोज्य पदार्थों का पूर्ण रूप से ऑक्सीकरण होता है, इसमें भोज्य पदार्थों का अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है। ठीक है, बाकी तो वो सेम है। ठीक है, तैयार कर लीजिएगा। तो अब बात आती है सर हम इसका जो PDF है वो किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हो। आप बता रहे हो कि मैं इसका जो PDF डाउनलोड करना बताऊंगा, तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ इसका जो PDF है आपको आराम से डाउनलोड कर सकते हो, आपको कुछ नहीं करना है। PDF डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो डाउनलोड करने का बताने से पहले आपको मैं बता रहा हूँ, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इसका जो PDF आपको Telegram Channel पर मिलेगा और Telegram Channel की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जहाँ दोस्तों Telegram Channel Rupesh Hap Classes को आपको ज्वाइन कर लेना है और Telegram Channel की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर सकते हो Rupesh Hap Classes, तो वहाँ पर आपको Telegram Channel की जो हमारा जो Telegram Channel वो मिल जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। और इसका जो PDF वहाँ पर आपको मैंने दे दिया, आप वहाँ पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट या question है तो आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हो, नहीं तो हम Instagram पर जाकर पर्सनल डीएम भी कर सकते हो। आपको Instagram पर जाकर सर्च करना है, नहीं तो Instagram की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर आप Instagram पर जाते हो तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको जो इंपॉर्टेंट जानकारी वो स्टोरी के माध्यम से दी जाती है।
जिसकी वीडियो नहीं बनाई जाती तो आपको स्टोरी के माध्यम से छोटी जानकारी दी जाती है और वहाँ पर क्यूज भी कराई जाती है, जिससे आपकी जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो कवर हो जाते हैं। तो Rupesh Hap Classes चैनल को फॉलो जरूर कीजिएगा दोस्तों और Telegram Channel को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, जिससे आप PDF डाउनलोड करना सकते हो। लेकिन सबसे मेन बात, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, अपने दोस्तों की वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही, जय हिंद।